Welcome to my channel H K creations. आज हम आपको घर में पड़े हुए पुराने कपड़े पर्दे से washing machine का कवर बनाना सिखाएंगे। आप ये देख रहे हैं मेरे पास ये पुराना पर्दा है, ये अब इस्तेमाल में नहीं होता क्योंकि अब नए ट्रेंड में वाले पर्दे आ गए हैं। तो आप देख रहे हैं ये कप पर्दा, तो ये है हमारे घर की washing machine. तो सबसे पहले हम Washing Machine के चारों तरफ से पर्दा या जो आपके पास चादर है उसको घुमा लेंगे और देखेंगे कि ये पूरी होती है कि नहीं। तो आप देख रहे हैं इस तरह से हम घुमा लेंगे और हम जो इसकी चारों साइड्स हैं वहाँ से चेक करेंगे कि ये पूरी होती है कि नहीं। अगर ये पूरी है तो तो अच्छी बात है और अगर नहीं है तो आप इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा जोड़ के भी दे सीव कर सकते हैं। जो आप ये देख रहे हैं ये एक्चुअली मेरी चादर पूरी है तो मैं मुझे दूसरा कपड़ा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो जो आप ये एरिया देख रहे हो जहाँ से ये है, यहाँ से मैं इस पर्दे को सी लूँगी ताकि ये पूरा चारों तरफ से बंद हो जाए। इसी तरह आप भी अपने जो भी आपकी चादर है उसको सी लेना यहाँ तक। और जो नीचे एक्स्ट्रा कपड़ा पड़ा है इसको हम काट देंगे क्योंकि हमें नीचे ज़रूरत नहीं है। तो जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है तो इसको हम काट लेंगे। अब आप अच्छे से काट लेना बराबर लेंथ नाप के मशीन की, आपकी चारों साइड्स की फिटिंग वाला फिट होना चाहिए वो। ऐसा नहीं हो कि थोड़ा का आप ज़्यादा ले लें कपड़ा, बाद में वो वरना खुला होगा और नीचे गिर सकता है। तो हम ये काट लेंगे कपड़ा अलग से। तो उसके बाद हम क्या करेंगे कि चारों साइड से इस कपड़े के स्टिच कर लेंगे, सी लेंगे ताकि इसके जो धागे साइड से निकलते हैं वो नहीं निकले। तो अब हम ये सी रहे हैं। तो सबसे पहले हम वो एरिया सी रहे हैं जो मैंने आपको पहले दिखाया, जो जिससे ये सारा बंद हो जाएगी washing machine का, जो मैंने आपको दिखाया था, तो हम वो वाला एरिया सी रहे हैं। उसके बाद बाकी जो एरिया है चारों तरफ से वो भी सी लेंगे कि ताकि धागे ना निकलें। तो उसके बाद आप उसके बाद हम मशीन का ऊपरी हिस्सा देख लेंगे। हम इसकी लेंथ और ब्रेथ दोनों नाप लेंगे, मतलब लंबाई और चौड़ाई नाप लेंगे और उतना कपड़ा काट के इसके ऊपर चेक कर लेंगे कि कितना सा ठीक है। अच्छे से चेक कर लीजिए ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो। तो लगभग चार पाँच इंच हम और अलग से कपड़ा काटेंगे चारों तरफ के लिए ताकि हम इसकी फ्रिल्स बना सकें। तो ये है जो मेरा कपड़ा जो मैंने काट लिया है और ये एक्स्ट्रा कपड़ा लगभग पाँच छः इंच का मैंने लंबा काटा हुआ है और अब इसकी मैं फ्रिल्स इस तरह से आप बना सकते हैं।
तो इस तरह से फ्रिल्स बना के हम उनको सी लेंगे और इस तरह हमें फ्रिल्स बना के चारों कपड़े की चारों साइड से सीनी है। तो उससे क्या होगा, हमारा जो ऊपरी, ऊपर वाला जो पोर्शन है वो बहुत ही सुंदर बन के निखरेगा और आप देखना आपको बहुत ही सुंदर लगेगा जब ये कवर बनेगा। तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ SUBSCRIBE कीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सपोर्ट कीजिए और LIKE कीजिए। तो इस तरह से हम पूरी तरह से फ्रिल्स बना लेंगे और ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा। तो जब ये इस प्रकार का दिखेगा तो अब हम इसको लगा के देखते हैं कि ये washing machine पे कैसा लगता है। तो सबसे पहले हम जो हमने चा-, चारों साइड वाला बनाया था उसको लगाएंगे। तो ये हमने लग-, लगा लिया है। तो ये कुछ इस प्रकार से लगेगा लगेगा। तो आप अच्छे से देख लीजिए, फिटिंग है उप-, क्योंकि हमने ऊपर से सी लिया है और नीचे से भी सी लिया है ताकि धागे वगैरह जो नहीं निकलते, और बीच में से भी सी लिया जो कि मैंने पिछली साइड रखा है ताकि आगे से बिल्कुल साफ़ लगे। तो ये ऊपर से हम फ्रिल्स वाला ला लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये कितना ही सुंदर लग रहा है। वैसे मेरे किचन, मेरे किचन में है ये washing machine, बट यहाँ पे थोड़ी लाइट की कमी है तो इसलिए थोड़ा कम लग रहा है, वरना देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, आप खुद देख सकते हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ SUBSCRIBE कीजिए और ट्राई कीजिए, बनाइए लॉकडाउन में, आपके पास बहुत टाइम है। Thank you, please please SUBSCRIBE.